ये कहानी है तीन दोस्तों। कहानी की शुरुआत में हम देखते हैं मीरा नाम की एक लड़की को। मीरा एक ट्रेडिशनल इंडियन लड़की है और मीरा इंडिया से लंदन अपने हस्बैंड के साथ रहने के लिए आती है और एयरपोर्ट में गौतम कपूर नाम के एक आदमी के साथ मीरा की मुलाकात होती है और गौतम एक शेमलेस फ्लर्ट और प्लेबॉय है और मीरा को देखकर भी वो उसके साथ फ्लर्ट करने लगता है। लेकिन मीरा पोलाइटली गौतम को कहती है कि वो एक शादीशुदा लड़की है और वहाँ से चली जाती है। मीरा के पास उसके हस्बैंड की जो नंबर था वो नहीं लग रहा था और उसके पास उसके हस्बैंड का एड्रेस भी नहीं था। उसके बाद पुलिस के हेल्प से मीरा अपने हस्बैंड का एड्रेस ढूंढती है और उससे मिलने के लिए जाती है। लेकिन मीरा का हस्बैंड कुणाल उसे देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं होता है और कुणाल मीरा को साफ-साफ ये कह देता है कि मीरा को लंदन में सिटीजनशिप चाहिए था और इसीलिए उनकी ये शादी हुई थी और कुणाल को इसके बदले में मीरा से पैसे चाहिए थे और उन दोनों की शादी का इससे ज़्यादा और कुछ भी मतलब नहीं है और मीरा कुणाल के साथ रहने का सपना छोड़ दे और उसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। और कुणाल की सारी बातों से मीरा को काफ़ी दुख पहुँचता है और मीरा को पता भी नहीं था कि वो लंदन में कहाँ पर रहेगी। उसके बाद एक डिपार्टमेंट स्टोर में मीरा वेरोनिका नाम की एक लड़की से मिलती है। वेरोनिका एक फ्री स्पिरिटेड पार्टी गर्ल है जो कि अपनी मर्जी की ज़िंदगी जीना पसंद करती है और मीरा को ऐसे रोते हुए देखकर वेरोनिका उससे इसकी वजह पूछती है और मीरा से सब कुछ जानने के बाद वेरोनिका ये तय करती है कि वो मीरा की हेल्प करेगी और फिर वो मीरा को अपने साथ अपने घर में लेकर जाती है और वो मीरा को कहती है कि वो जब तक चाहे इस घर में रह सकती है। दरअसल वेरोनिका के पेरेंट्स के साथ उसकी बिल्कुल भी नहीं बनती है और वो अपने पेरेंट्स से मिलती भी नहीं है, लेकिन हर मंथ उसके पापा उसके लिए एक लार्ज अमाउंट मनी भेज देते हैं और उन्हीं पैसों से वेरोनिका अपनी मर्जी की लाइफस्टाइल जी सकती है। वेरोनिका और मीरा दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं। वेरोनिका काफ़ी अकेलेपन से गुजर रही थी, लेकिन मीरा के आ जाने से वो अब काफ़ी खुश रहने लगती है। उसके बाद एक दिन वेरोनिका मीरा को लेकर क्लब जाती है और जहाँ पर गौतम भी आता है और फिर वेरोनिका और गौतम एक साथ डांस करते हैं। अगले दिन सुबह अपने इंटरव्यू से वापस आने के बाद मीरा वेरोनिका के घर में गौतम को देखती है और उसे पता चलता है कि रात को गौतम वेरोनिका के साथ ही उसके घर में था और फिर गौतम वेरोनिका के घर में रहने के लिए आ जाता है।
और मीरा को गौतम बिल्कुल भी पसंद नहीं था। लेकिन धीरे धीरे मीरा गौतम को एक्सेप्ट करने लगती है और फिर वो तीनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं। इसी बीच गौतम की माँ उसे फ़ोन करती है और उससे शादी के लिए पूछती है और गौतम ये झूठ बोल देता है कि उसने शादी के लिए लंदन में ही एक लड़की देख लिया है, जिसे कि उसकी माँ काफ़ी पसंद करेगी। उसके बाद एक दिन गौतम की माँ उसके मामा के साथ वेरोनिका के घर में आ जाती है और वो गौतम को वेरोनिका और मीरा दोनों के साथ देख लेती है और वो इस बात से काफ़ी गुस्सा होती है कि वो दो दो लड़कियों के साथ रहता है और गौतम अपने माँ के गुस्से को शांत करने के लिए ये झूठ बोल देता है कि वो मीरा से ही शादी करने वाला है और मीरा को देखकर गौतम की माँ काफ़ी खुश हो जाती है क्योंकि मीरा एक आइडियल इंडियन लड़की है। लेकिन वेरोनिका की लाइफस्टाइल की वजह से गौतम की माँ उसे कुछ खास पसंद नहीं करती है और गौतम मीरा से ये रिक्वेस्ट करता है कि जब तक उसकी माँ यहाँ पर है, वो उसकी गर्लफ्रेंड होने का नाटक करे और फिर वो सब एक साथ घूमने जाते हैं और बहुत एंजॉय करते हैं। और इसी बीच गौतम और मीरा एक दूसरे को काफ़ी पसंद करने लगते हैं। तो दूसरी तरफ़ मीरा के साथ गौतम की माँ को देखकर वेरोनिका को भी काफ़ी अच्छा लगता है, क्योंकि उसे भी ऐसे ही प्यार चाहिए था। उसके बाद वेरोनिका गौतम से कहती है कि वो उससे शादी करने के लिए तैयार है और वो उसके माँ का दिल जीतने के लिए भी जो करना पड़ेगा वो करेगी। और ये बात सुनकर गौतम काफ़ी परेशान हो जाता है। और गौतम की माँ वापस इंडिया चले जाने के बाद वेरोनिका मीरा को कहती है कि एक डिसेंट इंडियन लड़की बनने की ट्रेनिंग वो मीरा से ही लेगी। और वेरोनिका को इतना खुश देखकर मीरा काफ़ी इमोशनल हो जाती है और वो उसके और गौतम के बारे में उसे कुछ भी नहीं कह पाती। उसके बाद गौतम मीरा और वेरोनिका के साथ एक जगह पर बैठता है और वेरोनिका को ये साफ साफ बता देता है कि वो गौतम से प्यार करती है, लेकिन गौतम और मीरा एक दूसरे से प्यार करते हैं। लेकिन वेरोनिका की खुशी के लिए मीरा ये कभी भी एडमिट नहीं करेगी और इन सारी बातों के लिए मीरा वेरोनिका से माफ़ी मांगती है। लेकिन इतना सब कुछ सुनने के बाद भी वेरोनिका काफ़ी शांत रहती है और वो गौतम और मीरा के लिए खुश होती है और वो कहती है कि उन लोगों को सेलिब्रेट करना चाहिए और गौतम और मीरा को लेकर वेरोनिका क्लब जाती है। लेकिन क्लब जाकर बहुत शराब पीकर वेरोनिका गौतम से ये कहती है कि वो उससे प्यार करती है और वो मीरा से भी अच्छी वाइफ बनकर दिखाएगी और वो काफ़ी रोने लगती है। उसके बाद गौतम और मीरा उसे वहाँ से बाहर लेकर आते हैं और अकेले में वेरोनिका मीरा को कहती है कि मीरा ने उसे जितना इस्तेमाल किया है, ऐसे किसी ने भी पहले नहीं किया। उसके बाद गौतम और मीरा दोनों वेरोनिका को घर में लेकर आते हैं और गौतम मीरा को कहता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। उसके बाद अगले दिन सुबह गौतम के ऑफिस चले जाने के बाद मीरा अपना सामान पैक कर लेती है और वो वेरोनिका का घर छोड़कर चली जाती है और वेरोनिका भी उसे नहीं रोकती है। उसके बाद गौतम ऑफिस से वापस आने के बाद वेरोनिका को मीरा के बारे में पूछता है तो वो कहती है कि मीरा घर से चली गई है और इस बात पर वेरोनिका और गौतम का झगड़ा हो जाता है। उसके बाद गौतम भी वो घर छोड़ देता है। उसके बाद गौतम बहुत बार मीरा को कॉल करता है, लेकिन मीरा उसका कॉल नहीं उठाती है और मीरा अपने हस्बैंड कुणाल से मिलने के लिए जाती है। उसके बाद एक दिन वेरोनिका का एक्सीडेंट हो जाता है और गौतम उसे हॉस्पिटल लेकर आता है, जहाँ पर मीरा अपने हस्बैंड के साथ आती है ये दिखाने के लिए कि वो अब अपने हस्बैंड के साथ खुश है। और मीरा गौतम से कहती है कि उसे वेरोनिका का ख्याल रखना पड़ेगा और फिर वो वहाँ से चली जाती है। उसके बाद कुणाल मीरा को उसके साथ उसके घर चलने के लिए कहता है और दूसरी तरफ वेरोनिका के डिस्चार्ज के बाद गौतम उसका ख्याल रखने लगता है और ऐसे ही चलता रहता है। लेकिन वेरोनिका धीरे धीरे ये समझ जाती है कि गौतम अब पहले जैसा नहीं रहा है और वो हमेशा मीरा के बारे में ही सोचता रहता है और मीरा के साथ ही उसकी असली खुशी है। और वो गौतम को कहती है कि वो अब ऐसे नहीं रह सकती है। और वेरोनिका और गौतम कुणाल के घर में मीरा से मिलने के लिए जाते हैं, लेकिन वहाँ जाकर उन्हें पता चलता है कि मीरा कुणाल के साथ नहीं रहती है। मीरा जब कुणाल के साथ रह रही थी तब कुणाल ने मीरा को ये कहा था कि वो उनकी शादी को एक मौका देना चाहता है और वो मीरा के साथ रहना चाहता है, लेकिन मीरा ने इस बात के लिए मना कर दिया था क्योंकि वो गौतम से प्यार करती है और वो कहती है कि वो अब कुणाल के साथ नहीं रह सकती है और वो उसके बाद इंडिया वापस चली जाती है। उसके बाद गौतम और वेरोनिका दिल्ली मीरा से मिलने के लिए आते हैं। उसके बाद वेरोनिका गौतम को मीरा को प्रपोज करने में उसकी हेल्प करती है और मीरा उसकी प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है। उसके बाद वो तीनों काफ़ी खुश होते हैं और फिर से अच्छे दोस्त बन जाते हैं।